सनी देओल के बेटे करण देओल हों या फिर अमृता सिंह की लाडली सारा अली खान, दोनों ही अब बॉलीवुड में डेब्यू कर चुके हैं। सारा ने साल 2018 में केदारनाथ फिल्म से इंडस्ट्री में कदम रखा था, तो वहीं करण देओल 2019 में फिल्म पल पल दिल के पास में पहली बार स्क्रीन पर नजर आए थे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सनी देओल चाहते थे कि दोनों ही स्टार्स एक साथ एक ही फिल्म से डेब्यू करें? इसके लिए सारा की मां अमृता सिंह बिल्कुल तैयार नहीं थी, लिहाजा बात नहीं बनी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो करण और सारा के साथ डेब्यू को लेकर सनी देओल ने अमृता सिंह से बात की थी, लेकिन अमृता इसके लिए बिल्कुल राजी नहीं थी। उन्होंने साफ साफ इसके लिए इनकार कर दिया और उस वक्त ये सब सुनकर सनी पाजी को काफी ठेस पहुंची थी, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि अमृता कभी भी इस बात के लिए मना तो नहीं करेंगी, वो तुरंत हाँ कर देंगी। लेकिन वही हुआ जिसकी उन्हें उम्मीद नहीं थी। सारा ने करण से एक साल पहले केदारनाथ से डेब्यू किया था, जिसमें उनके अपोजिट सुशांत सिंह राजपूत थे, तो वहीं करण के सामने नई लड़की को कास्ट किया गया था। अब सवाल ये है कि सनी पाजी अपने दौर के सुपरस्टार रह चुके हैं, जिन्होंने एक्शन फिल्मों से लेकर रोमांटिक मूवीज तक में अपनी छाप छोड़ी है। ऐसे में अमृता सिंह ने सनी के बेटे संग अपनी बेटी की डेब्यू से इनकार क्यों कर दिया? क्या इसके पीछे की वजह उनका अपना पुराना रिश्ता तो नहीं था? दरअसल सनी और अमृता ने भी साथ में ही डेब्यू किया था फिल्म बेताब से। उस वक्त दोनों को एक दूसरे के काफी करीब बताया जाता था, लेकिन दोनों के रिश्ते में अचानक मोड़ तब आया जब सनी देओल की सीक्रेट मैरिज की खबर सबके सामने आ गई। इस दौरान अमृता सिंह का दिल ही टूट गया था, क्योंकि जहां उन्हें सनी देओल की सीक्रेट शादी के बारे में पता चला, तो वहीं उन्हें डिम्पल कपाड़िया संग भी उनके सीक्रेट अफेयर के बारे में पता चला। अब चूंकि एक लंबी कहानी है जो अचानक ही खत्म हो गई। अब ये सब सनी देओल की पहली फिल्म बेताब के साथ में शुरू हुआ था, जिसमें अमृता सिंह उनकी को स्टार थी। जैसे कि आमतौर पे होता है, दोनों एक दूसरे के करीब आए और अफेयर शुरू हो गया। हालांकि दोनों की मां को यह रिश्ता मंजूर नहीं था, जबकि सनी देओल की मां प्रकाश कौर अमृता को स्ट्रॉन्ग हेडेड लड़की मानती थी, जो उनके परिवार के लिए सही नहीं थी। वहीं अमृता की मां, जो कि एक सम्मानित और प्रभावशाली राजनेत्री थी, वो भी नहीं चाहती थी कि उनकी बेटी किसी एक्टर के प्यार में पड़े। वहीं जब अभिनेता बेताब की शूटिंग कर रहे थे, तब सनी कई बार इंग्लैंड गए। तभी साल के अंत में एक मैगजीन ने इंग्लैंड की एक बिजनेस फैमिली की लड़की पूजा संग सनी देओल की शादी की तस्वीरें लीक कर दी। हालांकि देओल्स कभी नहीं चाहते थे कि ये खबर लीक हो, क्योंकि सनी अपने करियर की शुरुआत कर रहे थे और बाद में सनी देओल के डिम्पल कपाड़िया के साथ रिश्ते होने की भी अफवाहें आई थी, जबकि अमृता सिंह बाद में सैफ अली खान के साथ जीवन में आगे बढ़ी। वहीं डिम्पल कपाड़िया और सनी देओल के सीक्रेट रिलेशन की खबर आज भी आती है। कुछ साल पहले हाथों में हाथ डाले उनकी तस्वीर इंटरनेट पर लीक हो गई थी और हंगामा मच गया था। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या सनी देओल के धोखे की वजह से ही अमृता ने सारा को करण देओल के साथ डेब्यू नहीं करने दिया? आप हमें अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और बॉलीवुड से जुड़ी इसी तरह की इंटरेस्टिंग खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।